सबसे पहले Examiner जब आपकी copy check करता है तो उसके अंदर तीन चार बातें रहती है कि बच्चे की कॉपी अच्छी लिखी होनी चाहिए और अच्छा कंटेंट होना चाहिए, ठीक है। तो आप सभी को पेपर में यह चीज़ ध्यान रखना होगा, जब आप कॉपी पाते हो तो सबसे पहले आपको ये चीज़ ध्यान रखना है कि आपको अपनी कॉपी और पेपर कोड, रोल नंबर, ये सारी चीज़ यानी ऊपर की जितनी भी लिस्ट होती है कॉपी पाते ही सभी चीज़ों को अच्छे से भरना है कि ठीक है। अपना रोल नंबर मिस्टेक नहीं करना है, पेपर कोड मिस्टेक नहीं करना है, क्योंकि अगर आप इन चीज़ों में मिस्टेक करेंगे तो आपकी कॉपी चेक नहीं करी जाएगी, रिजेक्ट हो जाएगी। और आपको बता दें, अगर आप चाहे हिंदी का पेपर दे रहे दे रहे हो चाहे इंग्लिश का, अब आप क्या करोगे कि बोर्ड की कॉपी जब आपको मिलती है तो आप उसमें अपना roll number, code number, paper code सभी चीज़ें अच्छे से भरिएगा और जो कॉपी मिलती है सिग्नेचर के लिए उसको ध्यान से सिग्नेचर करिएगा। और दो तीन बातें हैं जो आपको नहीं करनी है, ठीक है। अगर आप किसी से प्यार करते हो उस टाइम पे आपको जो है डिप्रेशन जैसा होता है, आप नहीं पेपर कर पाते हो तो आप उसमें इस तरह से गलती करते हो, ये गलती आपको बिल्कुल नहीं करनी है, ठीक है। और अपनी कोई भी पर्सनल चीज़ नहीं लिखनी है कि सर ये मुझे बीमारी है या फिर मेरी शादी नहीं हो रही इसलिए मैं नकल करके पास नकल करके लिख रहा हूँ, थोड़ा मुझे पास कर दीजिएगा, ऐसी कोई पर्सनल चीज़ आपको नहीं लिखनी है। और सबसे बड़ी चीज़ जो होती है, मैं आपको हमेशा कहती हूँ कि अपनी राइटिंग पर फोकस करिए। जितनी ज़्यादा राइटिंग आपकी अट्रैक्टिव लगेगी उतना ज़्यादा आपको नंबर मिलेगा, ठीक है। सभी चीज़ों को करने का प्रयास कीजिए, हर एक प्रश्न को, चाहे हिंदी का हो चाहे इंग्लिश का हो, अगर आपको कहीं नहीं भी आता है तो आप उसका नंबर डाल के जो भी आपको इधर उधर करके आता है उसको आप बना के उस प्रश्न को लिखेंगे, Examiner कुछ ना कुछ नंबर आपको उसके लिए ज़रूर देगा। और सबसे बड़ी गलती जो आपको नहीं करनी है, बहुत से बच्चे सोचते हैं कि पैसा देकर पास हो जाऊंगा, तो आपको पेपर कॉपी में पैसा बिल्कुल भी नहीं रखना है, ये सारी गलती नहीं करनी है। और ऐसी ही सारी चीज़ों को मैं आपकी जानकारी देती रहूँगी, तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करना बिल्कुल ना भूलें।